नमः संस्कृताय। मैं मेधा एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल में। मित्रों, यहाँ पर इस चैनल पर हम सभी संस्कृत विषय से संबंधित जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं उनकी तैयारी कर रहे हैं। उनसे संबंधित उनमें जो भी जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं उसकी तैयारी यहाँ पर करवाई जा रही है। तो उसी की श्रृंखला में जो एक यूजीसी नेट की परीक्षा है जिसकी इकाई सात में महाकवियों का सामान्य परिचय है, जिसमें से एक कवि हैं अश्वघोष। उन्हीं के जीवन वृत्तांत, उनके कृतित्व को हम यहाँ पर आज जानेंगे। तो उसी के लिए हम यहाँ पर आज अश्वघोष का अध्ययन करेंगे। जो भी उनका सामान्य अध्ययन है, सामान्य परिचय है, उसको जानेंगे। तो इसी तरह से आपको हर एक विषयवार, हर एक टॉपिक से संबंधित वीडियो मिलती रहेगी। तो उसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने सभी संस्कृत मित्रों को, संस्कृत प्रेमियों को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि अधिक से अधिक इस चैनल का सभी को लाभ प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। महाकवि अश्वघोष। ये महाकवि अश्वघोष हैं, प्राचीनतम कवि माने जाते हैं। लेकिन भारतीय परंपरा रही है कि जितने भी महाकवि हुए हैं उन्होंने अपने जीवन वृत्तांत के बारे में या अपने वर्णन नहीं किया है। उन्होंने अपनी रचनाओं में जो भी थोड़ा बहुत वर्णन उनकी रचनाओं से हमें प्राप्त होता है उसी के आधार पर उनका काल और उनकी शैली इत्यादि का निर्धारण किया जाता है। तो इसी तरह से महाकवि अश्वघोष ने भी अपने बारे में वर्णन नहीं किया है, लेकिन उनकी रचनाओं से ही पता चलता है कि वो साकेत यानी अयोध्या के निवासी थे। अब ये उनका जो कृति है, उनकी कृति थी बुद्धचरित, सौंदर्यनंद, शारिपुत्र प्रकरण। इन तीन कृतियों से पता चलता है उनकी, उन्होंने पुष्पिका, पुष्पिका कहते हैं अंतिम वाक्य को, तो इस इन ग्रंथों की, इन महाकाव्यों की, नाटकों की इन्होंने पुष्पिका में लिखा है, जिसके द्वारा हमें पता चलता है कि अश्वघोष साकेत के निवासी थे। तो वो पंक्ति है, आर्या सुवर्णाक्षि पुत्रस्य साकेतस्य भिक्षोराचार्यस्य भदन्ताश्वघोषस्य महाकवेर्महावादिनः कृतिरयम्। तो ये बुद्धचरितम, सौंदर्यनंद और शारिपुत्र प्रकरण की पुष्पिका में उन्होंने बताया है, ये संकेत किया है साकेत, साकेतस्य आर्य सुवर्णाक्षि पुत्रस्य, इसी पंक्ति से उनकी माता का नाम भी ज्ञात हो जाता है कि वो सुवर्णाक्षी के पुत्र थे और भदंतास्व घोषस्य, और वो इसी के से पता चलता है कि उन्होंने, उन्हें आर्य भदंत भी कहा जाता था। तो ये कुछ सामान्य परिचय उनके जीवन से मिलता है। आगे देखिए, आगे हैं उनकी यहाँ पर रचनाएँ हैं। उनकी रचनाएँ सबसे पहले है बुद्ध चरितम, सबसे प्रसिद्ध महाकाव्य है उनका। दूसरा है सौंदरनंद महाकाव्य, ये दो इनके महाकाव्य हैं। फिर है शारिपुत्र प्रकरणम, ये रूपक का एक भेद है प्रकरण, तो शारिपुत्र प्रकरण प्रकरण है। फिर है सूत्रालंकार, जिसमें उन्होंने पाली जातकों की कथाओं का संग्रह किया है। उसके बाद है वज्रसूची। वज्रसूची में जन्मना जातिवाद पर आक्षेप किया गया है। तो ये जो जन्मना जातिवाद की परंपरा है, प्रक्रिया है, इस पर एक आक्षेपात्मक ग्रंथ है। फिर है महायान श्रद्धोत्पाद, तो ये महायान संप्रदाय पर एक दार्शनिक ग्रंथ है, ये भी अश्वघोष की कृति है। उसके बाद है गंडी स्तोत्र कथा, इसमें बुद्ध और संघ की स्तुति परक जो भी स्तुति की गई है वो ये कथा है, एक स्तुति स्तोत्र गाथा कह सकते हैं इसको। फिर है राष्ट्रपाल, ये एक इनका गेय नाटक है, अर्थात गाने योग्य नाटक है। तो ये इनके कृतियाँ हैं, रचनाएँ हो गई हैं। बुद्ध चरितम, सौंदरनंद, शारिपुत्र प्रकरणम, सूत्रालंकार, वज्रसूची, महायान श्रद्धोत्पाद, गंडी स्तोत्र कथा, राष्ट्रपाल। तो ये इनकी कृतियाँ हैं। इसके बाद जो अश्वघोष हैं, इनको सम्राट कनिष्क के राजगुरु और आश्रित राजकवि भी माना जाता है और इनका जो समय है वो इनकी रचनाओं के आधार पर प्रथम शताब्दी का निर्धारित किया गया है। ये भी जो भारतीय विचारक हुए हैं बाद में, उन्होंने इनके ग्रंथों के द्वारा, इनकी रचनाओं के द्वारा ये निर्धारित किया गया है कि जो महाकवि अश्वघोष हैं उनका समय प्रथम शताब्दी मान सकते हैं। तो उसके बाद अब इनकी रचनाओं के बारे में हम कुछ जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि सामान्य परिचय में बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं आएगा, गहन अध्ययन नहीं आएगा, तो इसीलिए केवल जो इनकी मुख्य मुख्य बातें हैं उन्हीं का संकलन इस वीडियो में किया गया है। तो जो बुद्ध चरितम महाकाव्य है उसमें बुद्ध के जीवन से लेकर महानिर्वाण तक की कथा वर्णित की गई है और मूल रूप से इस महाकाव्य में 28 सर्ग हैं। पूछ सकते हैं कि मूल रूप से इस महाकाव्य में कितने सर्ग हैं, तो 28 सर्ग हैं और संस्कृत में 14 सर्ग तक ही प्राप्त हुए हैं, लेकिन संस्कृत में इसके केवल 14 सर्ग ही प्राप्त हुए हैं। और 14 से 17 तक अमृतानंद, ये एक नेपाली पंडित थे जिन्होंने इसको पूर्ण किया है। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम परीक्षा की दृष्टि से।
उसके बाद में यहाँ पूछ कहते हैं कि इनका इंग्लैंड से संस्करण और अंग्रेजी अनुवाद, हिंदी अनुवाद किसने किया है? तो प्रोफेसर कोवे ने अठारह सौ तिरानवे में इंग्लैंड से इसका संस्करण प्रकाशित किया है। ये पूछा जा सकता है कि प्रोफेसर कोवे ने या फिर किस कवि ने इंग्लैंड से इसका संस्करण किया है। तो इंग्लैंड से इसका संस्करण किया था प्रोफेसर कोवे ने। कब किया था? अठारह सौ तिरानवे में। इसके बाद डॉक्टर जॉनसन ने इसका अंग्रेजी अनुवाद किया है। बुद्ध चरितम का अंग्रेजी अनुवाद डॉक्टर जॉन्स्टन ने किया है। उसके बाद है हिंदी अनुवाद। तो हिंदी अनुवाद सूर्य नारायण चौधरी के द्वारा किया गया है। तो ये भी बहुत, तीनों लाइनें बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। उसके बाद आगे अब इन जो सर्ग हैं उसमें कौन-कौन सी कथाएं हैं, तो प्रथम सर्ग में इनके बुद्ध का जन्म वर्णन है। पांचवें सर्ग में बुद्ध के घर से अभिनिष्क्रमण है, अर्थात वो घर त्याग करके चले जाते हैं, उसका वर्णन है। फिर जो अराड ऋषि थे उनके द्वारा उन्हें जो धर्मोपदेश दिया गया था वो बारहवें सर्ग में दिया गया है। और फिर है चौदहवां सर्ग, तो चौदहवें सर्ग में उन्हें बुद्धत्व की प्राप्ति का संकेत, बुद्धत्व की प्राप्ति का वर्णन उन्होंने किया है इस महाकाव्य में। तो इस तरह से ये इनके सर्ग की कुछ कुछ कथाएं हैं। पहले में बुद्ध का जन्म हुआ था, दूसरे सर्ग में अंतःपुर विहार था, तीसरे सर्ग में रोगी और वृद्ध व्यक्तियों को देखकर उनके मन में जो संवेग संवेग उत्पन्न हुए थे, उनके मन में जो भावनाएं उत्पन्न हुई थी, उसका वर्णन किया है। चौथे सर्ग में रमणियों द्वारा बुद्ध को अपने जाल में फंसाने की चेष्टा और बुद्ध के द्वारा उनका तिरस्कार करने का वर्णन है। फिर पांचवें सर्ग में बुद्ध के घर से अभिनिष्क्रमण है, निकलना है। छठे सर्ग में बुद्ध को छोड़कर घुड़सवार जो छंदक था उसका नगर में लौटना है। उसके बाद सर्ग सात में गौतम का तपोवन में प्रवेश का वर्णन है। उसके बाद आठवें सर्ग में अंतःपुर की नारियों का विलाप है। फिर नवें सर्ग में कुमार का अन्वेषण है, अर्थात उस महात्मा बुद्ध को ढूंढने के लिए जो भी कोशिश की जाती है वो है। उसके बाद में दसवें सर्ग में बिंबसार का आगमन है। फिर ग्यारहवें सर्ग में काम की निंदा की गई है। बारहवें सर्ग में बुद्ध का अराड ऋषि द्वारा धर्मोपदेश दिया जाना है और बुद्ध का जो है अराड ऋषि के आश्रम में जाना होता है और वहाँ पर अराड ऋषि के द्वारा उनको धर्मोपदेश का वर्णन जो भी है वो दिया जाता है। उसके बाद तेरहवें सर्ग में मार यानी कामदेव को बुद्ध की तपस्या में विघ्न डालने का वर्णन है। उसके बाद चौदहवें सर्ग में बुद्धत्व की प्राप्ति हो जाती है। यहीं तक जो है इसका संस्कृत संस्करण प्राप्त होता है। उसके बाद इसका संस्कृत संस्करण प्राप्त नहीं होता है। तो इस तरह से ये बुद्ध की महात्मा, उसकी बुद्ध चरितम की कथा है। उसके बाद है सौंदरनंद महाकाव्य। तो सौंदरनंद महाकाव्य भी बुद्ध का दूसरा महाकाव्य है जिसमें अठारह सर्ग हैं। और श्री अब इसके भी जो प्रकाशन और हिंदी अनुवाद वगैरह हैं वो भी बहुत इम्पोर्टेंट मुख्य हो जाते हैं। तो श्री हरप्रसाद शास्त्री ने दो हस्तलिखित प्रतियों के आधार पर संपादन करके 1910 में इसे प्रकाशित करवाया था। इसका पहले प्रकाशन नहीं था, उन्होंने इनकी दो हस्तलिपियाँ, हस्त प्रतिलिपियाँ ढूंढी, हस्तलिखित, उसके बाद उन्होंने उन दोनों हस्तलिखित प्रतियों के आधार पर इसको संपादित करवाया, प्रकाशित करवाया। और ये किसने कराया था? ये कराया था श्री हरप्रसाद शास्त्री जी ने। उसके बाद में डॉक्टर 1928 में डॉक्टर जॉन्स्टन ने इसका अंग्रेजी अनुवाद किया था। इसके बाद 1948 में सूर्य नारायण चौधरी ने इसका हिंदी अनुवाद प्रकाशित किया। तो इस तरह से किसने प्रकाशित करवाया इसको सर्वप्रथम वो प्रश्न, उसके बाद अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया और हिंदी में अनुवाद किसने किया, ये प्रश्न परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। अब इस महाकाव्य में, सौंदरनंद महाकाव्य में जैसा सौंदरनंद, सुंदरी और नंद की कथा वर्णित है, महाकाव्य के नाम से ही पता चल जाता है। तो प्रथम सर्ग में गौतम बुद्ध की जन्मभूमि जो कपिल वस्तु है उसका वर्णन किया गया है। उसके बाद दूसरे सर्ग में गौतम और नंद ये सौतेले भाई थे, इनके जन्म का वर्णन है। तीसरे सर्ग में गौतम के बुद्धत्व प्राप्ति की कथा का वर्णन है। और सोलहवें सर्ग में चार आर्य सत्यों की व्याख्या है। बौद्ध दर्शन के सबसे प्रमुख जो सिद्धांत हैं वो चार आर्य सत्य हैं। उन्हीं आर्य सत्यों के आधार पर बौद्ध दर्शन बना हुआ है। तो उन्हीं आर्य सत्यों की व्याख्या इस सोलहवें सर्ग में की गई है। उसके बाद में जो नंद को अमृतत्व की प्राप्ति होती है वो सत्रहवें सर्ग में होती है। इस प्रकार ये जो अठारह सर्ग होते हैं इसके इन कथाओं का वर्णन है। फिर आता है शारिपुत्र प्रकरणम। शारिपुत्र प्रकरणम एक ऐसा प्रकरण है जिसमें नौ अंक हैं। इस दृष्टि से ये बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है क्योंकि प्रकरण में दस अंक होते हैं, लेकिन यही एकमात्र ऐसा प्रकरण है जिसमें नौ अंक हैं। तो ये एक परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा प्रकरण है जिसमें नौ अंक हैं। इसमें जो है, क्या है इसकी कथा? इसकी कथा है, इसमें मौदगलायन और शारिपुत्र ये दो युवक होते हैं और इन दोनों युवकों के बुद्ध के उपदेश से प्रभावित होकर के बौद्ध धर्म में दीक्षित होने का वर्णन भी है। तो बौद्ध धर्म का बौद्ध धर्म के बुद्ध के उपदेश से जो बौद्ध धर्म में दीक्षित होते हैं दो युवक मौदगलायन और शारिपुत्र, इन दोनों युवकों की कथा का इसमें वर्णन है। इसमें स्वयं बुद्ध का रंगमंच पर प्रवेश दिखाया गया है। और उसके बाद है भरत वाक्य में नवीनता है। तो जो शारिपुत्र प्रकरण का भरत वाक्य है उसमें क्या नवीनता है, तो देखिए वो नवीनता ये है कि भरत वाक्य में नायक द्वारा प्रार्थना न करके बुद्ध के द्वारा नव दीक्षित शिष्यों को आशीर्वाद के रूप में वर्णन है। जो भी भरत वाक्य लिखा जाता है जिस भी नाटक का प्रकरण का, वो भरत वाक्य में जो उस नाटक का या प्रकरण का नायक होता है वही प्रार्थना करता है। लेकिन इस प्रकरण में भरत वाक्य में नायक ने प्रार्थना नहीं करके महात्मा बुद्ध के द्वारा जो नवदीक्षित शिष्य हैं उनको आशीर्वाद के रूप में उसका वर्णन किया है। तो इसलिए ये भी महत्वपूर्ण बन जा बन सकता है प्रश्न। तो इस भरत शारिपुत्र प्रकरण से दो प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गए। एक तो ये कि ये नौ अंक का प्रकरण है, दूसरा ये कि इसके भरत वाक्य में नवीनता है। यहाँ पर नायक के द्वारा प्रार्थना न करके बुद्ध के द्वारा नवदीक्षित शिष्यों को आशीर्वाद देने का वर्णन किया गया है। उसके बाद यहाँ पर इनकी शैली देख लेते हैं। तो अश्वघोष वैदर्भी रीति के कवि हैं। इन्होंने श्रृंगार के दोनों पक्षों का वर्णन किया है। श्रृंगार के दोनों पक्ष, संभोग श्रृंगार और विप्रलंभ श्रृंगार, तो दोनों का उन्होंने वर्णन किया है। उसके बाद है सौंदर्य नंद का अष्टम सर्ग अर्थांतरण न्यास अलंकार का आकर है, अर्थात इस सर्ग में, आठवें सर्ग में सौंदर्य नंद के अर्थांतरण न्यास की प्रचुरता है, अत्यधिकता है। और जो अश्वघोष के प्रिय छंद हैं वो अनुष्टुप और उपजाति हैं। अश्वघोष के बारे में ऐसी एक किंवदंती भी है कि वो जन्म से ब्राह्मण थे और बाद में उन्होंने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी, इस कारण वो बुद्ध भिक्षुक बन गए थे। और इनको आर्य भदंत भी कहा जाता है, वो उनकी उस पंक्ति से पता चल ही गया था। तो इस तरह से इनका जो एक सामान्य परिचय है वो यहीं पर पूर्ण होता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें जैसे ही मैं वीडियोज़ अपलोड करती हूँ। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।